हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर सिंपल ब्लाउज़ बना रहे हैं प्रिंसेस कट पे, फ्रंट ओपन 32 साइज़ का। तो देखिए, फैब्रिक को इस तरीके से मैंने अपनी तरफ फोल्ड करके रखा हुआ है और एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लिया है। टोटल लेंथ मैंने ली है यहाँ पर चौदह इंच। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। शोल्डर लेने हैं डीप नेक में हमें थर्टी टू साइज़ में पाँच इंच और आर्मोल्स लेने हैं साढ़े पाँच इंच। इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लें आप। चेस्ट का चौथा भाग लेना है आठ इंच, बत्तीस चेस्ट है तो, और ढाई इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले रही हूँ मैं। मार्जिन आप अपने अकॉर्डिंग भी कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब देखिए, हाफ इंच से थोड़ा सा कम हमें अंदर की तरफ लेना है, इस तरफ लेना है आर्म होल्स की तरफ, और इसे गोलाई दे देनी है। ये हमें डीप नेक में करना होता है। हाफ इंच से थोड़ा सा कम लिया है मैंने इस तरीके से, और इसे इसमें आपको आर्म होल्स का शेप दे देना है। तो इस तरीके से करेंगे तो पहनने के बाद आपको खिंचाव महसूस नहीं होता है डीप नेक में, और फिटिंग भी पीछे से परफेक्ट दिखती है। तो देखिए, यहाँ पर कमर का चौथा भाग हमने ले लिया है साढ़े छः इंच और एक्स्ट्रा मार्जिन तीन इंच का ले लिया है नीचे से। इसमें मैं मार्जिन दो इंच से नहीं रख रही हूँ, ढाई इंच तक रख रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और इस तरीके से आपको कटिंग कर लेना है। अब देखिए, बैक पार्ट में इस तरीके से फोल्ड करें मार्जिन वाले पार्ट तक और सेंटर में कट लगा लें। ऊपर से टक्स की लंबाई ले लें चार इंच। आप चाहें तो नेक कटिंग करने के बाद भी बैक टक्स लगा सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर विड्थ में ले रही हूँ दो इंच और लेंथ में ले रहे हैं साढ़े नौ इंच। आप अपने अकॉर्डिंग नेक रख सकते हैं। यहाँ से तीन इंच लिया है विड्थ में। और इस तरीके से करने के बाद एक बॉक्स बना लें आप और यहाँ पर नेक की गोलाई का शेप दे दें। यहाँ पर मैं राउंड नेक ही रख रही हूँ। अगर आप कोई और डिज़ाइन यहाँ पर ड्रॉ करना चाहते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं बैक में। अब हम इसे कट कर देंगे। अब देखिए, हम फ्रंट वाले पार्ट को कट करेंगे तो यहाँ पर भी बंद भाग मैंने अपनी तरफ रखा हुआ है और एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लिया है। हाफ इंच हाई हुक की पट्टी के लिए मैंने अलग से ले लिया है यहाँ पर। और देखिए, यहाँ पर शोल्डर की मार्किंग करनी है, जो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ है उसे छोड़ते हुए शोल्डर पाँच इंच, आर्मोल साढ़े पाँच इंच ले लें। आप चाहें तो ये सब मार्किंग आप बैक वाला पार्ट रख कर भी कर सकते हैं। और यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग आठ इंच और एक्स्ट्रा मार्जिन ढाई इंच का ले लिया है, गुलाई कर दी है मैंने। कमर के लिए मार्किंग कर लेनी है हमें। आर्म होल्स की गुलाई फ्रंट में अभी नहीं दे रहे हैं, वो हम स्टिचिंग के टाइम पर देंगे। और देखिए, यहाँ पर हमने इस तरीके से इसे ड्रॉ कर लिया है। एक्स्ट्रा बढ़ाना है प्रिंसेस कट के लिए तो यहाँ से एक इंच और नीचे से हमने दो इंच बढ़ा लिया है।
एक्स्ट्रा ले लिया है यहाँ पर हमने प्रिंसेस कट कटिंग के लिए और जो फ्रंट पार्ट की लेंथ है वो भी हमने हाफ़ इंच बढ़ा कर ली है। तो जो फ्रंट पार्ट की लेंथ हमने ली है वो साढ़े चौदह इंच ली है टोटल लेंथ और बैक पार्ट की हमने ली है चौदह इंच। तो आप भी ध्यान रखें फ्रंट पार्ट की लेंथ को हाफ़ इंच बढ़ा कर लें क्योंकि इसमें हम प्रिंसेस कट कटिंग करेंगे दो इंच विड्थ में और सात इंच लेंथ में नेक के लिए यहाँ पर एक बॉक्स बना लें और इस तरीके से गोलाई दे दें। अब हम प्रिंसेस कट के लिए मार्किंग करेंगे तो देखिए यहाँ से हमें तीन इंच ले, यहाँ से साढ़े तीन इंच लेना है और ऊपर से टक्स पॉइंट साढ़े दस इंच पे लेना है। इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लें, डेढ़ इंच इस तरफ़ से और डेढ़ इंच ऊपर की तरफ़ से ले लें और इसे आर्मोल्स की तरफ़ मिलाएँ सबसे पहले और इस तरीके से शेप दे दें। हाफ़ इंच ऊपर की तरफ़ ले लें और यहाँ से इसे शेप दे दें इस तरीके से। देखिए हमारा मार्किंग कंप्लीट हो गई है, अब हम इसे कट कर रहे हैं। तो मार्किंग का ध्यान रखें, आपको बत्तीस साइज़ में अगर आप फ्रंट ओपन प्रिंसेस कट बनाना चाहते हैं तो आपको इसी तरीके से कटिंग करनी है। और भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं और इसे यहाँ से इस तरीके से कट कर लें। तो देखिए यहाँ पर हमारा फ्रंट पार्ट भी कट हो गया है। अब हम स्लीव्स कटिंग करेंगे तो स्लीव्स कटिंग करने के लिए बैक पार्ट के आर्मोल्स को नापना है तो ढाई इंच छोड़ दें और ऊपर से हाफ़ इंच छोड़ दें और बीच का आर्मोल्स नाप लें। तो यहाँ पर ये आ रहा है सात इंच, इसमें हमें हाफ़ इंच प्लस करना है। ये देखिए बचे हुए कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके रखा है, एक इंच छोड़ दिया है फोल्ड करने के लिए और स्लीव्स की लेंथ ले ली है ग्यारह इंच पे। आप अपने अकॉर्डिंग स्लीव्स की लेंथ रख सकते हैं। और मैं यहाँ पर कोनी तक स्लीव्स बना रही हूँ तो हम यहाँ से इस तरीके से सबसे पहले साढ़े सात इंच पे हमने मार्किंग की है आर्म होल्स की, तीन इंच पे डाउन किया है। अगर छोटी स्लीव्स रखते हैं तो दो या ढाई इंच पे ही डाउन करें। इस तरीके से तिरछे में हमें आर्म होल्स नाप लेने हैं साढ़े सात इंच और ढाई इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेना है। और इस तरीके से स्लीव्स का शेप दे देना है हल्के हाथों से। गोलाई नाप लें, छः इंच, पाँच इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले लें और लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लें। तो ये बहुत ही आसान तरीका है स्लीव्स कटिंग करने का। अब हम इसे कट कर लेंगे।
फ्रंट आर्म होल्स की गोलाई दे देंगे। हाफ़ इंच जितनी गोलाई दे देनी है हमें यहाँ पर। मार्किंग कर लें ताकि आपको स्लीव्स जोड़ते समय ध्यान रखें, रहे कि ये आपको ये वाला पार्ट फ्रंट में ही अटैच करना है। तो चलिए कटिंग कंप्लीट हो गई है हमें, हमारे यहाँ पर और हम पट्टियाँ भी रेडी कर लेते हैं जो हमें हाई हुक में लगानी है। ये कमर पट्टी है। अब देखिए आपको नेक में फिनिशिंग देने के लिए यहाँ पर उरेब पट्टी बता रही हूँ किस तरीके से कटिंग करनी है। तो यहाँ पर आपको सवा एक इंच की पट्टियाँ कट करनी है। तो बचे हुए कपड़े में से यहाँ पर मेरे पास एक मीटर कपड़ा था और बचे हुए कपड़े में से इस तरीके से आपको पट्टियाँ कट कर लेनी है उरेप में। तिरछी पट्टियाँ हैं ये और जो किनारी है उसे कट करके निकाल देना है। अब आपको इसे किस तरीके से जॉइंट लगाना है, एक पट्टी का मुंह इस तरफ रखना है और एक पट्टी का मुंह इस तरफ रखना है। और इसे देखिए आपको देखिए अब हम यहाँ से स्लीव्स को इस तरीके से फोल्ड करके तैयार कर लेंगे। तो जितना मार्जिन हमने लिया हुआ है उतना ही हमें यहाँ पर फोल्ड करना है। दूसरी तरी दूसरी वाली स्लीव्स भी इसी तरीके से फोल्ड कर लें और फोल्ड करने के बाद आप यहाँ से मिला लें कि आपका कहीं से बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है कोई पार्ट, तो उसे उसी टाइम आप कटिंग कर दें। अब आपको बैक पार्ट में प्लेट्स ले लेनी है। तो जो मार्किंग हमने की थी उसी मार्किंग के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर चार इंच लंबी लंबाई में प्लेट्स ले लेनी है। अब हम फ्रंट वाले पार्ट को रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रंट वाले पार्ट को दोनों को आमने सामने इस तरीके से रख लें और प्रिंसेस कट वाले पार्ट को इस तरीके से आपको नीचे से ज्वाइंट करना है। नीचे से ज्वाइंट करते हुए ऊपर की तरफ आपको कंप्लीट करना है। पार्ट को जॉइंट करते समय आपको खींचना नहीं है, बिल्कुल पकड़ते हुए ही आपको कपड़े को जॉइंट करना है। तो देखिए इस तरीके से आया है और पफ भी अच्छा आया है इसमें। तो हमने यहाँ पर दोनों ही पार्ट रेडी कर लिए हैं। अब देखिए आर्म होल्स की गोलाई यहाँ पर देनी होती है आपको। तो ये डीप नेक है तो इसमें गोलाई ज़्यादा नहीं आएगी। तो इस तरीके से हाफ इंच से थोड़ी कम ही यहाँ पर आपको दोनों पार्ट को बराबर रख लेने हैं और इस तरीके से आर्म होल्स की गोलाई दे देनी है।
अब हम यहाँ पर हाई हुक की पट्टी अटैच कर लेंगे तो वो आपको किस तरीके से करनी है देखिएगा। इस तरीके से हमने पट्टी को रख कर इसके ऊपर अटैच करा है। इसे खोल कर एक सिलाई आपको कॉर्नर पे लगा लेनी है और इसे फोल्ड करके ऊपर से सिलाई लगाएँ आप। तो एक सिलाई कॉर्नर पे लगाई थी, एक सिलाई हमें एक पैर की लगानी है। एक्स्ट्रा पट्टी जो बाहर की तरफ़ निकल रही है उसे कट कर दीजिएगा। तो देखिए हमारी फिनिशिंग के साथ हाई की पट्टी अटैच हो गई है। अब हम हुक की पट्टी रेडी करेंगे तो फोल्ड करके इस तरीके से रखें। एक सिलाई ऊपर से लगाएँ और एक सिलाई इस तरफ़ से लगा लें। देखिए पट्टी को बराबर करके चेक कर लें, कहीं से बड़ी छोटी तो नहीं हो रही है। अब हम शोल्डर जॉइंट कर लेंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर हाफ़ इंच लेते हुए शोल्डर को जॉइंट कर देना है। देखिए हमने इसी, इस तरीके से दोनों ही शोल्डर को जॉइंट कर दिया। अब एक सिलाई हमें इस तरीके से लगानी है। एक पैर की नीचे लेते हुए लगानी है तो इससे जो हमारे शोल्डर है वो बिल्कुल परफेक्ट रहते हैं। अब हम नेक पर फिनिशिंग दे देंगे तो उसके लिए हमने यहाँ पर रेप पट्टी कट करी हुई है। तो इस तर, जिस तरीके से मैंने आपको बताया था उसी तरीके से पट्टी को हमने जॉइंट कर लिया है और जो जॉइंट वाला पार्ट है उसे खोल कर आप सिलाई लगाएँ। तो यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए पूरे ही नेक पर आपको सिलाई कंप्लीट कर लेनी है। यहाँ पर हमारी पट्टी कंप्लीट हो गई है, जो जहाँ पर आप सिलाई उतारते हैं वहाँ पर फोल्ड कर लें और पूरे ही नेक पर आपको छोटे छोटे से कट लगा लेने हैं। अब हम एक सिलाई पट्टी के ऊपर कॉर्नर की लगाएँगे। तो इसे भी आपको पूरे नेक पर इसी तरीके से लगा लेना है।
अब जो एक्स्ट्रा पट्टी निकल रही है, हमें जितना फोल्ड करना है उतनी बड़ी पट्टी रखकर हम इसे कट कर देंगे। ज़्यादा चौड़ाई में नहीं रखना है हमें। अब देखिए इसे इस तरीके से मोड़ते जाएं और ये वाली सिलाई जो है हमारी कॉर्नर की, वो बाहर की तरफ ना दिखने पाए और इस तरीके से इसे फोल्ड करते जाना है पूरे ही नेक को आपको फिनिशिंग के साथ। देखिए हमने नेक पर फिनिशिंग दे दी है यहाँ पर। अब हम कमर पट्टी लगा लेंगे। तो वो आपको किस तरीके से लगानी है, ये देखिए इस तरीके से लगानी है आपको। यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी कट करी है कमर में लगाने के लिए और उसे भी इस तरीके से लगानी है आपको। एक सिलाई कॉर्नर पर लगानी है और एक सिलाई आपको फोल्ड करके लगानी है। तो इसी तरीके से आप फ्रंट वाले पार्ट में भी कमर पट्टी लगा लें और सेंटर में एक मार्किंग करनी है आपको इस तरीके से, और फ्रंट वाला पार्ट लेके इस तरीके से पिन लगा लेनी है और यहाँ नीचे से बराबर करते हुए आपको ऊपर की तरफ सिलाई लगानी है फिटिंग के लिए। तो इसे बराबर करते जाएं। एक्स्ट्रा कपड़ा अगर कोई बाहर की तरफ निकल रहा होता है तो उसे निकलने दें। बैक पार्ट से बराबर करके सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद इस तरीके से कर ले तो जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हमारा बाहर की तरफ निकल जाएगा और हमारे आर्मोस तरफ से बिल्कुल परफेक्ट कटिंग हो जाएगी। अब मैंने कच्ची सिलाई लगाई थी, देखिए दोनों ही तरफ इस तरीके से मैंने कंप्लीट किया है और सिलाई को खोल दिया है। अब हम सेंटर से स्लीव्स जॉइंट करेंगे तो इससे ब्लाउज़ में फिटिंग सही आती है और हमारे जॉइंट भी बिल्कुल परफेक्ट रहते हैं। तो आप इसी तरीके से फिटिंग लगाएं। तो देखिए यहाँ पर हमने स्लीव्स भी जॉइंट कर ली है। एक सिलाई ऊपर से लगा लें। स्लीव्स पे हमें दो सिलाई लगानी है।
दूसरी तरफ़ की स्लीव्स भी इसी तरीके से जॉइन कर लें और सेंटर में मार्किंग करें और फ्रंट पार्ट को इस तरीके से लगाकर, इस तरीके से रखकर पिन लगा लें और जॉइंट से जॉइंट मिलाते हुए एक सिलाई लगा लेनी है आपको। ये हमें सीधे पार्ट पर लगानी है। ये हमारी गुम सिलाई होती है जो कि अंदर की तरफ़ चली जाती है। देखिए जो मैंने कटिंग करी थी बराबर करके, उससे हमारा पूरा ऊपर से लेके नीचे तक फिटिंग बिल्कुल बराबर रहती है। पार्ट जो है वो बड़े छोटे नहीं होते हैं। अब हम फिटिंग लगाने के लिए पार्ट ब्लाउज़ को उल्टा कर लेंगे और एक सिलाई यहाँ पर एक पैर का मार्जिन रखते हुए लगा लेंगे। अब यहाँ पर हम फिटिंग के लिए मार्किंग कर लेंगे। तो जो हमारा हाई वाला पार्ट है उसे छोड़कर मार्किंग करनी है आपको, क्योंकि वो एक्स्ट्रा होता है। यहाँ से ले लें आठ इंच, यहाँ से ले लें साढ़े छः इंच और इसे इसे सीधी मार्किंग कर लें। स्लीव्स के लिए ले लें छः इंच, क्योंकि मोरी बारह इंच है, गोलाई दस इंच है तो पाँच इंच, और इसे इस तरीके से मिला दें और यहाँ पर इस तरीके से फिटिंग की सिलाई लगा लें। एक सिलाई, दो सिलाई जितनी भी लगाना चाहते हैं लगाकर कंप्लीट कर लें। तो यहाँ पर ये फाइनल लुक है ब्लाउज़ का।